असलाम आलेकम वीवर्ज कैसे हैं आप लोग उम्मीद एक खेरियत से हों गए तो यह हमारा दूसरा व्लॉग है हमने अभी नगबर्ग गुल रहा है तीन चालीस हो गया अभी हमने डिसाइड किया बूसियां जा रहे हैं हम गाड़ी लेके जा रहे हैं पैदल नहीं जा रहे हैं इस बार सोचा क्यों नहीं एक व्लॉग हो जाए छोटा सा यह हमारे प्रदर सिंगत साजित तफजल मौही कि अधार यह मी हम पहुंच कि यहन पर बुसियां से सहजुआ है यहां पर पानी था, इसलिए पानी बर रहे हैं पीने मीने के लिए भी और मीट विदोना था, तो यह हमारे साथी कुछ, साजे, नासिर, तफजर, और बलागा, बेख भी सकते हो, यह हमारा मीट है, इसको फिजी बनानी है, और मज़े से हम बेख के खाएंगे, बनानी हाँ, ते खाएंगे, घच को महीचित है, और में पानी है, बेख के खाएंगpowered मी बनानी है, और प्तरों के देख के बनाानी है, भी यह आपको दिखाते चलेंगे गिंगल ए बोस्यां का व्यूपॉइंट से अच्छे से दिख रहा है यह नीचे एनेज़ पीजी है इंगल में और जो वो पार आपको दिख रहा है थोड़ा से दिख रहा होगा दिरिया की साथ वो लंबा जैसा तो वो मोहरा का पाउर स्टेशन है कि पहले हुआ करता था इंग्रेजों के जमाने में आज नहीं चल रहा है यहीं व्यूपॉइंट है बोस्यां का यहां पर यह कुछ फ्लेग जिसा लगाते हैं आज नहीं लगा रहे हैं आर्मी वाले यह यहां पिट्टा हो रहे एर्टेल वालूंका कि यह रहे हमारे नासर साहब जो कि बड़ी मेहनत और मुशकित के साथ यहां पर लगे हुए हैं जाहिज साहब ने यहां पर तुझ यहां पकड़ के रखी हैं और कुछ हमने माल तियार कर लिया अब यह लास्ट टरन है तो मैंने सोचा काम वाम खतम हो गया तो क्यों ना व कोड़ी सी नजदी की रखी हमने मोहीन साहब जो बैठे हैं देख रहे हैं चोटे हैं अभी ज्यादा काम नहीं पड़ा हैं को यह साजिद साहब और यह हमारे जेपी जिने बोलते हैं बहुत सारे दोस्तों ऐसे हैं जो जानती ही होंगे और यह रहे हम खुद सेयद मुश्य तो उमीद करते हैं आप लोग भी यहां पर आएंगे और जो यहां पर मनोरंजन है मज़े हैं वह लिंगे आप अगर चोटी सी गाड़ी होगी आपको चोटी गाड़ी तो वह भी आ सकती है बैक भी आ सकती है लेकिन बहतर है यहां पर चोटी वाली गाड़ी यह बड़ी ग अब बड़ कि अब बादा है झाल झाल झालब झालब सिन थान पर थान आखरी पता है पता है झाल झाल तो गाईज एक लास्ट हम पहुंच के गर बहुत मज़ा आया शाम को गया इंज्योई किया अच्छे से तो आप पी जाएं मज़े करें बोसियां जाएं मिलते हैं अगले व्लाग में तब तक अल्ला हाफिज